कोरोना वायरस यूँ तो पूरी मानव जाति के लिए खतरा बना है, लेकिन उन लोगों के लिए यह ज्यादा घातक साबित हो रहा है जो ओवरवेट हैं या मोटे हैं। यह खतरा कितना गंभीर है और एक्सपर्ट्स इसे लेकर क्या कह रहे हैं, कवर स्टोरी में पूरी जानकारी। मोटापा भारत समेत दुनिया के कई देशों की बड़ी आबादी के लिए दिक्कत बनने लगा है, लेकिन कुछ ही देश इससे कुछ हद तक निपट पाए हैं। और अब विशेषज्ञों ने आगाह किया है कि बढ़ता वजन कोरोना संक्रमण के लिहाज से खतरनाक है। दरअसल बढ़ते मोटापे की समस्या काफी पुरानी है, मगर कोरोना वायरस के कारण अभी कदम उठाना बहुत जरूरी हो गया है। हेल्थ एक्सपर्ट्स आगाह कर रहे हैं कि अगर आप मोटे हैं या ओवरवेट हैं तो आशंका है कि कोविड-19 के कारण आप गंभीर रूप से बीमार भी पड़ सकते हैं। ऐसी सूरत में मौत का भी जोखिम ज्यादा है। वजन जितना ज्यादा, खतरा उतना बढ़ सकता है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन भी ये बात मानते हैं कि जब वो कोरोना संक्रमित हुए तो उनका वजन उनके लिए समस्या बन गया।
You know, I'm not normally a believer in nannying
मैं लोगों को बॉस की तरह हिदायत देने की राजनीति में यकीन नहीं रखता, लेकिन सच तो यह है कि मोटापा वाकई एक बड़ी समस्या है। वज़न कम करके आप कोरोना से होने वाले खतरे को बहुत कम कर सकते हैं। साथ ही इससे आप अपनी सेहत की सुरक्षा करके एनएचएस को भी बचा सकते हैं। मैं तो लोगों से कहूँगा कि वो अपना वज़न कम करें। मैंने खुद छः किलो वज़न कम किया है।
your health and protect.
अब ब्रिटेन में ज्यादा चीनी, फैट या नमक वाले हानिकारक खाने के सामान जैसे कि पिज्जा, बर्गर और केक के विज्ञापनों को रात 9 बजे से पहले टीवी पर दिखाना प्रतिबंधित किया जा सकता है। स्टोर के काउंटर पर मिठाइयों और चॉकलेट वगैरह को नहीं रखा जा सकेगा। हर रेस्टोरेंट को अपने मेन्यू में व्यंजनों और ड्रिंक्स के बारे में मौजूद कैलोरीज का ब्यौरा देना होगा। कोरोना महामारी शुरू होने के बाद से लोगों ने कसरत करना कम कर दिया। ये दावा जिस रिपोर्ट में किया गया उसके मुताबिक लॉकडाउन के दौरान जंक फूड और शराब की खपत बढ़ी। देखिए ये रिपोर्ट।
स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की चेतावनी साफ है, अगर ओवरवेट हैं या मोटापे के शिकार हैं तो कोरोना वायरस से संक्रमित होने पर आप अस्पताल पहुँच सकते हैं, यानी आपके गंभीर रूप से बीमार पड़ने की आशंका ज्यादा है। सामान्य वजन वालों की तुलना में मोटे व्यक्ति के गंभीर रूप से बीमार पड़ने का खतरा चार गुना ज्यादा है।
Being overweight increases the chances.
वजन ज्यादा होने से इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ने की संभावना ज्यादा होती है। इससे आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और ये अतिरिक्त प्रेशर आपके शरीर पर दबाव डालता है। इसी कारण ज्यादा वजनी लोग जब कोरोना संक्रमित होते हैं तो उनके गंभीर रूप से बीमार पड़ने की आशंका कुछ ज्यादा होती है।
लंदन के इस पार्क में आने वाले लोग इस बात को मानते हैं कि पिछले कुछ महीने चुनौती भरे रहे हैं।
I've made quite a conscious effort to try and do.
मैंने ज़्यादा एक्सरसाइज करने की कोशिश की है और बच्चों के साथ हम लगभग हर रोज़ पार्क में घूमने आए हैं, लेकिन शायद मैंने इस दौरान खाना भी ज़्यादा खाया है।
मुझे लगता है कि बार खुलने के बाद से हम कुछ ज़्यादा ही बार और रेस्टोरेंट जाने लगे हैं, तो मुझे लगता है कि कुछ ही दिनों में हम संतुलन बना लेंगे।
यूरोपीय देशों में अगर हर एक हज़ार लोगों पर मोटापे की दर देखें तो सबसे ज़्यादा मोटे लोग ब्रिटेन में हैं। इसके बाद हंगरी, तुर्की और पुर्तगाल का नंबर आता है। सरकार की मोटापे को लेकर बहुप्रतीक्षित रणनीति में इंग्लैंड में टीवी विज्ञापनों के ज़रिए स्नैक फ़ूड के प्रमोशन को सीमित करने और बच्चों के टीवी देखने वाले समय यानी रात के 9 बजे से पहले जंक फ़ूड के विज्ञापन पूरी तरह बंद करने को शामिल किया जा सकता है।
Change, if you like, the food culture
हमें खान पान में बदलाव लाना होगा ताकि लोग स्वास्थ्यवर्धक खाना खाएँ। इस महामारी को लेकर सख्त कदम उठाने की ज़रूरत है।
too many calories. There is a need to respond to the pandemic.
प्रधानमंत्री ने मोटापे से निपटने को लेकर प्रतिबद्धता जताई है तो हमें उम्मीद है कि अच्छा ऐलान होगा। बताया गया है कि अगले हफ्ते तक ऐसा हो सकता है।
Announcements which we've been told will be coming next week.
इस कदम का लक्ष्य ये है कि लोग खाने पीने की चीज़ों से चीनी और नमक की मात्रा कम कर दें।
लेकिन खाद्य उत्पादकों का कहना है कि सरकार के इस कदम से लोगों की कमर तो कम नहीं होगी, अलबत्ता अर्थव्यवस्था जरूर कमजोर हो सकती है।
It, it's just pretty surprising that four months into a pandemic
महामारी के दौरान पिछले चार महीनों में फूड इंडस्ट्री एक हीरो बनकर उभरी है, जिसने ब्रिटेन के लोगों का पेट भरा। हैरानी की बात है कि सरकार उसे इस तरह इनाम दे रही है। जिन प्रस्तावों की आप बात कर रहे हैं, वो काफ़ी पहले से है और हमें लगता है कि इनका बहुत कम असर पड़ेगा। तो हम उन पुराने सुझावों को क्यों अपना रहे हैं, जिन्हें पहले से ही खारिज कर दिया गया था? क्योंकि इनका मोटापे पर कम, इंडस्ट्री पर ज़्यादा असर होगा।
been discredited because their impact on obesity is small and their impact on industry is so high.
मोटापे का संकट पूरी दुनिया में बढ़ता जा रहा है। भारत की लगभग चार फीसदी आबादी मोटापे की शिकार है और पाकिस्तान में भी आठ दशमलव छह फीसदी लोग ये समस्या झेल रहे हैं, जिसमें महिलाओं की संख्या ज्यादा है। चीन की छह फीसदी आबादी मोटापे की शिकार है और अमेरिका में चालीस फीसदी से ज्यादा वयस्क मोटापे से जूझ रहे हैं। तो वहीं ऑस्ट्रेलिया में भी छियासठ फीसदी लोग ओवरवेट या फिर मोटे हैं। मोटापा अगर आता है तो साथ में कई दूसरी दिक्कतें भी लाता है। भारत के लिए फिक्र इसलिए बड़ी हो रही है क्योंकि करोड़ों बच्चे ओवरवेट या मोटे हैं। भारत में यह खतरा कितना बड़ा है, ये जानने के लिए बीबीसी संवाददाता वंदना ने हैदराबाद के केयर ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स में मेडिकल सर्विसेज के vice president doctor Nikhil Mathur से बात की।
मोटापा जिसे होता है उसमें लंग ऑक्सीजन कैपेसिटी कम होती है, लंग वॉल्यूम कम होता है, रेस्पिरेटरी जो मसल्स रहते हैं जो हम सांस लेते हैं अंदर बाहर वो वीक होते हैं, एयरवे में जो रेजिस्टेंस होता है वो ज़्यादा होता है। Obesity में The risk is of getting infection, मतलब आपको इन्फेक्शन होना is more, point number one. And अगर आप जब भी इन्फेक्ट होते हो, आपका डिटीरियोरेशन मतलब आपको वेंटिलेटर पे जाना पड़े पड़ सकता है, वो जो रिस्क होता है वो ज़्यादा हो जाता है।
तो अभी आपके पेशेंट्स में आपने ये ट्रेंड देखा है, क्योंकि इंडिया में तो डायबिटिक पेशेंट्स भी बहुत हैं और उसके अलावा अगर उसमें मोटापा भी जोड़ दिया जाए तो आपके पास जो पेशेंट्स आ रहे हैं कोविड के, उसमें आपने इस तरह के कोरिलेशन देखे हैं?
किसी को भी को you know obesity और मोटापा होता है, उसको एसोसिएटेड शुगर जैसा कि डायबिटीज बोलते हैं और ब्लड प्रेशर की जैसे कि हाइपरटेंशन की बीमारी भी एसोसिएटेड होती है, जिससे हमारी बॉडी की इम्यूनिटी जो है सो कि कम हो जाती है। एंड अगर बॉडी की इम्यूनिटी कम हो तो हमें इन्फेक्शन ज़्यादा हो जाता है, वायरल लोड जो है सो कि बिकॉज हमारे बॉडी में ताकत नहीं होती है वायरस से लड़ने की, तो वायरल लोड जो हम बोलते हैं बॉडी में वो बढ़ जाता है एंड उससे जो है सो कि कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। सो Obesity, हाँ, मोटापा and Covid are directly related.
इस तरह इस समय जो लॉकडाउन है और कई जगह पे वर्क फ्रॉम होम है, तो लाइफस्टाइल में किस तरह के चेंजेस आप कर सकते हैं ताकि मोटापे से, Obesity से बचा जा सके?
अभी वर्क फ्रॉम होम के दो तीन चीजें होते हैं जो हमें you know केयरफुल रहना चाहिए, जैसे कि आपका डाइट जो होता है, जो आप खाना खाते हो वो एक, आपका एक्सरसाइज होता है, आपका जो ऐसा कि मेंटल हेल्थ होती है, दिमागी संतुलन जो बोलते हैं उसको। खाने में हमें ढाई हजार कैलोरीज एक आदमी को और एक महिला को अराउंड अठारह, दो हजार से दो हजार दो सौ calories of you know energy चाहिए per day. So you have to divide balance diet जो बोलते हैं, जो आपके प्रोटीन्स होते हैं, carbohydrates, minerals, fats and all that. Body को अगर यूज टू नहीं है, हम अगर सडनली हम ओवर एक्सरसाइज करते हैं तो जो हमारे में body is not use to, so it will react. So start exercises in a smaller way and gradually उसको धीरे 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 बढ़ाइए। If you are feeling आपको डिप्रेशन हो रहा है या दिमाग में आप यू आर फीलिंग लो, अगर आपको दिमागी संतुलन आपका बराबर नहीं हो रहा है तो आपके दोस्तों से बात करिए, आपके रिश्तेदारों से बात करिए। अगर वो भी आपको it is not helping you, then you please get a medical help.